गाइस अगर आपका instagram के ऊपर एक पेज है, आप उसके ऊपर कोट्स, मीम, शायरी या फिर कोई भी पोस्ट बनाते हैं, अगर आप ऐसे कुछ Professional पोस्ट बनाना चाहते हो ताकि आपका instagram पेज ग्रो करे, तो आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे आप कैसे अच्छे पोस्ट और Professional पोस्ट instagram के ऊपर बना सकते हो, वो भी बहुत ही आसानी से। अगर आप कोट्स, शायरी, मीम्स या फिर कुछ भी instagram से रिलेटेड पोस्ट डालना चाहते हो तो इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक सारा देखिएगा। So let's start. ऐसे ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, बट ऐसे ही मैं आपको ये ऐप सुजेस्ट कर रहा हूँ। ये काफ़ी अच्छी है अगर आप instagram पोस्ट क्रिएट करना चाहते हो, चाहे आप मीम बना रहे हो या फिर आप कुछ भी पोस्ट को क्रिएट कर रहे हो, तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हो कैनवा। इसको डाउनलोड करने का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। इसको यूज करना काफ़ी ज़्यादा आसान है। जब आप इस ऐप के अंदर लॉगिन करके इसको ओपन करोगे तो यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपके सामने पहले ही लिखा पड़ा है instagram पोस्ट, या फिर आप ऊपर सर्च भी कर सकते हो। गाइस आप यहाँ पर instagram पोस्ट के ऊपर भी एक बार टैप कर सकते हो और यहाँ पर आपके सामने सभी टाइप की कैटेगरीज आ जाती हैं। instagram के लिए आप बड़ी आसानी से पोस्ट को क्रिएट कर सकते हो। तो गाइस अब आपका पेज क्या है instagram के ऊपर, आप उसी टाइप के पोस्ट को यहाँ पर क्रिएट कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर love Instagram post, animated Instagram post, food related कोई instagram पोस्ट हो गया, बर्थडे रिलेटेड पोस्ट हो गया, या फिर आपकी कोई और भी पोस्ट है, आप उसी टाइप के सभी कैटेगरी आपको देखने को मिल जाती हैं। गाइस अगर आप कोई मीम्स को क्रिएट करना चाहते हो तो आपने सी आल के ऊपर एक बार टैप कर देना है। अब आपने सर्च के ऊपर एक बार टैप कर देना है। अभी यहाँ पर instagram पोस्ट के साथ आपने लिखकर सर्च करना है मीम, तो ऐसा लिखकर आपने एक बार सर्च कर देना है और ऐसा सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ मीम से रिलेटेड कंटेंट आपके सामने आ जाएगा। गाइस आपने instagram के ऊपर देखा हुआ आपके सामने कुछ इसी टाइप के ही मीम पोस्ट आते हैं। तो गाइस अब यहाँ पर आपको इनको एडिट करना होगा। आप चाहे तो इनको एडिट कर सकते हैं और अपना कंटेंट इनके अंदर डाल सकते हैं। तो किसी भी पोस्ट के ऊपर टैप कीजिए जो आपको अच्छा लगे और इसके एडिट के ऊपर एक बार टैप कर दीजिए। अब गाइस यहाँ पर आप बिल्कुल ही इसको चेंज कर सकते हो। गाइस यहाँ पर जो भी लिखा है आप उसको बड़ी आसानी से चेंज कर सकते हो। आप अपने अनुसार, अपनी स्क्रिप्ट के अनुसार कोई भी यहाँ पर पोस्ट डाल सकते हो या फिर कुछ भी यहाँ पर डाल सकते हो। उसके बाद आप इसको सेव कर सकते हैं। इसके अलावा भी आपको मीम से रिलेटेड काफ़ी सारे आइडियाज़ और कैटेगरीज देखने को मिल जाती हैं। आप इनको भी जाकर यहाँ पर एडिट कर सकते हैं। जैसे कि आप मीम्स के अंदर देखते थे आपको कुछ इस टाइप के पोस्ट देखने को मिलते थे, तो अब आप चाहें तो इनको एडिट कर सकते हैं और अपना मटेरियल यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपने इसको सेव कर देना है। तो आप यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग कुछ भी अपना डाल सकते हैं। गाइस आपने शायरी या फिर कोट्स को लिखकर यहाँ पर सर्च कर देना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस टाइप के देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आप आइडिया ले सकते हैं कौन सी शायरी किस टाइप से पेज में लिखी जाए वो आपको अच्छी दिखने को मिलने वाली है। सो कोई भी आप यहाँ पर चूज कर सकते हैं और अपना मटेरियल यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं इनकी जगह। आपके कोट्स पेज के लिए या फिर आपके मीम पेज के लिए काफ़ी अच्छे अच्छे डिजाइन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। आपको जो भी पसंद आए आप इनके अंदर इंसर्ट कर सकते हैं बड़ी आसानी से।
आप चाहे तो इन फोटोज़ को भी चेंज कर सकते हैं। ये जो पीछे इमेज है आप इसको भी चेंज कर सकते हो, अपनी कोई अलग से इमेज डाल सकते हैं। इसके लिए आपने एक बार इसके ऊपर टैप कर देना है, या फिर आप अपनी कोई Google से इमेज को डाउनलोड कर सकते हो, या फिर आपकी गैलरी के अंदर पहले से ही है तो आप इसको भी यहाँ पर सर्च करके डाल सकते हो। उसके बाद आपने अपनी शायरी को भी यहाँ पर इंसर्ट कर देना है। आपने इसको एडिट करना है और जो आपकी शायरी है उसको आपने इंसर्ट करना है। यहाँ पर आप अपना नेम भी चेंज कर सकते हो ताकि आप अपना खुद का नाम यहाँ पर डाल पाओ। उसके बाद गाइस आपने इसको सेव कर देना है। गाइस मैं यहाँ पर सिर्फ आपको डेमो के लिए बता रहा हूँ। इसके बाद यहाँ पर आपने सेव के ऊपर एक बार टैप कर देना है और ये वाला पोस्ट आपका सेव हो जाएगा। तो गाइस इस Canva App की खास बात यह है कि यहाँ पर आपको डिजाइन देखने को मिल जाते हैं काफ़ी सारे। अगर आपको डिजाइन समझ में नहीं आते हैं तो आप इसकी हेल्प ले सकते हैं अच्छे अच्छे डिजाइन को ढूंढने के लिए। instagram की पोस्ट को बनाने के लिए आप फेक Twitter ऐप का भी यूज कर सकते हैं, आप चाहे तो रियल Twitter ऐप का भी यूज कर सकते हैं। आपने काफ़ी सारे पोस्ट को ऐसा देखा हुआ जिनके अंदर स्क्रीनशॉट डाले होते हैं किसी भी Twitter पोस्ट के। गाइस जैसे कि आप कुछ इस टाइप के पोस्ट को देखते होंगे, आपको काफ़ी सारे ऐसे टाइप के पोस्ट देखने को मिलते हैं, तो आप भी ऐसे पोस्ट को क्रिएट करके डाल सकते हो। इसके लिए आपने अपने पोस्ट के या फिर किसी और के पोस्ट को स्क्रीनशॉट लेना है और अपने स्क्रीनशॉट को आपने यहाँ पर बड़ी आसानी से क्रॉप कर लेना है। उसके बाद आप इसको एडिट करके डाल सकते हो। इसको एडिट करके डालना काफ़ी ईजी है। इसके लिए गाइस आप पिक्सार्ट की ऐप का यूज कर सकते हैं। पिक्सार्ट काफ़ी अच्छी ऐप है फॉर एडिटिंग। पिक्सार्ट को ओपन करने के बाद आपने इस प्लस के ऊपर टैप करना है और यहाँ पर आपको बैकग्राउंड देखने को मिल जाएंगे। आपने इस व्हाइट बैकग्राउंड को चूज कर लेना है, आप चाहे तो कोई और कलर भी चूज कर सकते हैं। बाद गाइस आपने इस टूल्स के ऊपर एक बार टैप कर देना है, फिर आपने क्रॉप के ऊपर टैप करना है। अभी यहाँ पर आपको इस क्रॉप रेशियो के ऊपर एक बार टैप कर देना है। गाइस जो instagram का क्रॉप रेशियो होता है वो एक हज़ार अस्सी गुणा एक हज़ार अस्सी होता है, तो ये आपने यहाँ पर डाल लेना है और इसको रिसाइज कर देना है एक हज़ार अस्सी गुणा एक हज़ार अस्सी डालकर। उसके बाद ये instagram का सामने आ जाता है और स्टिक के ऊपर आपने एक बार टैप कर देना है। उसके बाद गाइस आपने ऐड फोटो के ऊपर एक बार टैप करना होगा और जो आपने Twitter पोस्ट का स्क्रीनशॉट लिया था उसको यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा पोस्ट आ जाएगा और यहाँ पर आपका Twitter पोस्ट बन जाएगा, जैसा कि आप किसी और की वीडियोज़ के अंदर भी देखते थे। गाइस उसके बाद यहाँ पर आप इसको इरेज भी कर सकते हो, जो कि यहाँ पर एक्स्ट्रा सामान यहाँ पर लिखा हुआ है। इसको यहाँ पर इरेज करने के बाद आपका यहाँ पर पोस्ट बिल्कुल रेडी हो जाता है पोस्ट करने के लिए। अब आपने इसको सेव कर लेना है। आपने इस गैलरी के ऊपर इसको पोस्ट करके सेव कर सकते हैं। तो सेव करने के बाद आप इसको अपने instagram पेज के ऊपर शेयर कर सकते हो। तो इस आप ऐसे करके अपने instagram पेज के लिए पोस्ट को क्रिएट कर सकते हो। कैनवा से आपको काफ़ी सारे आइडियाज़ देखने को मिल जाते हैं। तो अगर आप instagram पोस्ट से रिलेटेड कुछ और जानना चाहते हैं तो आप comment कर सकते हैं। वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। Thanks for watching.